हेलो दोस्तों, रेलवे की तरफ से काफ़ी अच्छी नोटिफिकेशन आया हुआ है, तो इसमें काफ़ी बढ़िया भर्ती आई हुई है। अगर आप भी जॉब की तैयारी कर रहे हो तो काफ़ी अच्छा आपके पास चांस है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको पूरा ऑफिशियल नोटिफिकेशन में जो भी जानकारी है, सभी इंपॉर्टेंट बातें मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ, जो आपको आसानी से समझ में नहीं आएगी क्योंकि नोटिफिकेशन काफ़ी बड़ा है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं, इसको शुरू करते हैं और ओपनिंग जो होगी, इसका फॉर्म जो शुरू होगा वो तीस सात दो हज़ार चौबीस से शुरू हो जाएंगे, यानी कि तीस जुलाई से, और इसकी जो लास्ट डेट रहेगी उनतीस आठ दो हज़ार चौबीस तक आपकी ये लास्ट डेट रहने वाली है। इसके बाद में आपके जो करेक्शन आप चेंज, इसमें कुछ भी चेंज करना चाहते हो चेंज करने के लिए आपकी तीस आठ दो हज़ार चौबीस से आठ नौ दो हज़ार चौबीस तक इसमें आपको अभी फॉर्म में आप चेंज कर पाओगे। ठीक है, कुछ भी आपको डिटेल्स चेंज करनी है तो उसमें आप चेंज कर पाओगे। इसमें आपको दो पोस्ट देखने को मिलेगी। पहली रहेगी केमिकल सुपरवाइजर की, ठीक है, रिसर्च एंड सुपरवाइजर की रिसर्च की आपकी रहने वाली है और लेवल सेवन के तहत आपको यहाँ पर सीपीसी के तहत आपको यहाँ पर सैलरी मिलेगी, जो आपकी सैलरी बनेगी चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये से। ठीक है, और इसमें आप देख सकते हो मेडिकल स्टूडेंट रहेगा। ठीक है, इसके अलावा आपकी जो एज इसमें रहने वाली है अठारह से छत्तीस साल के बीच में आपकी एज रहेगी। और यहाँ पर टोटल जो इसमें जो वैकेंसी है आपकी सत्रह वैकेंसी है, जिसमें आरआरबी गोरखपुर ओनली यहाँ पर इनके लिए आपकी सत्रह वैकेंसी है, फर्स्ट वाली रहने वाली है। सेकंड जो इसमें आपको देखने को मिलेगी जूनियर इंजीनियर की रिपोर्ट मटेरियल, ठीक है, सुपरिटेंडेंट की, इसकी आपकी वैकेंसी रहेगी। इसमें लेवल सिक्स के अनुसार आपको सैलरी मिलेगी। इसकी जो आपकी सैलरी बनेगी वो पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये आपकी सैलरी रहने वाली है। अठारह से छत्तीस साल के बीच में अगर आपकी भी एज है तो इसमें भी आप इसमें आप फॉर्म फिलअप कर सकते हो। ठीक है, सात हज़ार नौ सौ उनचालीस यानी कि काफ़ी बड़ी इसमें वैकेंसी और काफ़ी ज़्यादा पद इसमें आपको देखने को मिल जाएंगे। और टोटल जो आपको पद रहेंगे वो सात हज़ार नौ सौ इकसठ आपके यहाँ पर सात हज़ार नौ सौ इक्यावन पद आपके रहने वाले हैं। ठीक है, अब हम आगे बात करें इसमें तो काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट और भी जानकारी है। तो आपको मेडिकल आप देख लीजिए, सबसे पहले आपका यहाँ पर मेडिकल होने वाला है, काफ़ी इंपॉर्टेंट मेडिकल होगा। इसमें आपकी आंखों के बारे में सबसे ज़्यादा जानकारी ली जाएगी और आपको आंखों का मेडिकल टेस्ट सबसे ज़्यादा इसमें होने वाला है। इसमें आपको कम ज़्यादा दिखने की कोई प्रॉब्लम है तो आप अपने मेडिकल में आपको आपको यहाँ पर रिजेक्ट भी कर दिया जाएगा। ठीक है, कंप्लीट जो पूरा इसका विजन स्टैंडर्ड है तो वो आपको सामने पूरा मैंने इस नोटिफिकेशन में आपको दिखाया हुआ है। आप अच्छे से इस वीडियो को पॉज करके इसको ध्यान से पढ़ सकते हो कि आपके यहाँ पर निकट दृष्टि, दूर दृष्टि, इस, इसका क्या होना चाहिए, डिस्टेंस कितना होना चाहिए, कंप्लीट आपको पूरा आपके यहाँ पर स्क्रीन पर दिया हुआ है। तो एक बार अपने खुद आप अपनी जांच भी करवा सकते हो। ठीक है, अगर आपकी तैयारी अच्छी है और आपको लगता है कि मेरा नंबर आ जाएगा तो इसके आप पहले से जाँच करवा सकते हो। ठीक है, अगर आपका फिजिकल यहाँ पर अच्छा गया है तो काफ़ी अच्छा आपके लिए रहने वाला है। इन सभी टेस्ट में आप पास हो गए तो टोटल आपको सभी यहाँ पर जो है वो मैंने यहाँ पर आपको बताया हुआ है। तो आप इसको कंप्लीट एक बार वीडियो को अच्छे से देख लीजिए। इन सभी पॉइंट को मैंने आपको अच्छे से समझाया हुआ है, चारों पॉइंट में आपको कि आपका यहाँ पर फिजिकल फिट आप सभी में होने चाहिए, तभी आपका इसमें सिलेक्शन होने वाला है। कंप्लीट एक बार अच्छे से इन सभी को पढ़ लीजिए। ये आपको जो A three, B one, B two और सी वन आपको ये चारों पॉइंट दिए हुए हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके डिस्टेंट विजन के लिए, नियर विजन के लिए कितना होना चाहिए। ठीक है, आपका फोकस कितना होना चाहिए, कंप्लीट पूरी जो जानकारी आपके यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। कौन-कौन फॉर्म भर सकता है यहाँ पर, तो इंडिया के लोग फॉर्म भर सकते हैं, नेपाल के भर सकते हैं और भूटान वाले इसमें फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। अब आगे हम बात करें इसमें एज लिमिट कितनी रहेगी, तो एज लिमिट यहाँ पर मैंने आपको पहले बता दी थी और यहाँ पर मैं बोल देता हूँ अठारह से तैंतीस साल आपकी एज है तो आप इसमें फॉर्म भर सकते हो। और यहाँ पर ठीक है अठारह छत्तीस साल, और इसमें आप देखिए सेकंड वाली पोस्ट में अठारह से तैंतीस साल है और अठारह से छत्तीस साल इसमें भी आपकी एज रखी गई है। कौन कौन से यहाँ पर एज आपको और आगे बताई हुई है कि इसके नीचे ऊपर वाले यहाँ पर फॉर्म नहीं भर सकते हो। तो सबसे पहले अनरिजर्व और ई डब्ल्यू एस वाला देख लीजिए, दो एक गुण नब्बे से पहले आपका जन्म हुआ है तो आप इसमें फॉर्म नहीं भर पाओगे, ठीक है। दो एक गुण एक दो एक गुण नब्बे है तो आप फॉर्म भर पाओगे। ओबीसी के लिए दो एक उन्नीस सौ छियासी आपका फॉर्म है तो आप इसमें भर पाओगे, इससे ऊपर वाला है तो आप नहीं भर पाओगे, इसके पहले हुआ है तो आप नहीं भर पाओगे। एस सी एस टी के लिए आप देखिए दो एक उन्नीस सौ चौरासी इसमें दिया हुआ है। और ऑल कैंडिडेट के लिए एक सात दो हज़ार एक एक दो हज़ार सात से आपके बाद में अगर आपका जन्म हुआ है तो आप इसमें फॉर्म नहीं भर पाओगे, ठीक है। एज लिमिट को आप अच्छे से इस तरह से आप इसको समझ सकते हो, ठीक है। अब आपकी कम्युनिटी कैटेगरी के अनुसार आप देखिए कितनी छूट मिल रही है आपको, पाँच साल की, ओबीसी को यहाँ पर तीन साल की मिल रही है, ठीक है। एक्स सर्विसमैन को तीन छः आठ ईयर की ऐसे मिल रही है, ठीक है, कम्युनिटी के अनुसार। इसके अलावा भी आपको सभी एज लिमिट है, आप वीडियो को पॉज करके अच्छे से पढ़ सकते हो। नेक्स्ट चलते हैं एग्जामिनेशन की आपकी फ़ीस क्या रहेगी, तो फीस जो आपकी रहने वाली है वो यहाँ पर इसके लिए आपकी पाँच सौ रुपये फीस रहने वाली है, ठीक है। और यहाँ पर जो एस सी एस टी के कैंडिडेट है, ठीक है, एक्स सर्विसमैन, फीमेल, ट्रांसजेंडर के लिए आपकी दो सौ पचास रुपये फीस रहने वाली है। और मैं आपको पहले बताता हूँ, अगर आप फर्स्ट टेस्ट का सीबीटी आप देते हो, ठीक है, आप परीक्षा देते हो, पहले वाला सीबीटी देते हो, यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है, उसको अगर आप पहली परीक्षा देने जाते हो तो आपको जो फीस है वो आपको रिफंड कर दी जाएगी। यहाँ पर शायद इसमें से आपको पाँच सौ में से चार सौ रुपये आपको वापस मिल जाएंगे और एस सी एस टी वालों को ढाई सौ के ढाई सौ रुपये आपको वापस पूरे आपकी फीस मिल जाएगी। अगर आप एग्जाम देने जाते हो तो ये आपको ये फीस वापस रिफंड मिलने वाली है, ठीक है। इसको नोट में आप इसको आप अच्छे से इसको पढ़ भी सकते हो, आपने फर्स्ट ईयर सीबीटी दिया है तो आपको ये फीस सभी आपकी रिफंड हो जाएगी, ठीक है। मोड ऑफ पेमेंट आप क्या रहेगा, तो आप ऑनलाइन इसके लिए फ़ीस आपको पे करनी पड़ेगी, ठीक है। इसके अलावा आप देख आप यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर सभी के लिए जो भी नियम दिए हुए हैं रूल्स को आप इनको पढ़ लीजिए। मैं आपको इस नोटिफिकेशन में जो भी इंपॉर्टेंट जानकारी है वो ये मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। रिक्वायरमेंट प्रोसेस में आपका क्या रहने वाला है तो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपका फर्स्ट स्टेज का कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, सीबीटी फर्स्ट होगा, second stage computer based test होगा, सीबीटी सेकंड होगा, ठीक, यानी कि दो परीक्षा आपकी होने वाली है, फर्स्ट सेकंड। इसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, आपका डीवी होने वाला है और मेडिकल एग्जामिनेशन भी आपका इसमें होने वाला है, ठीक है। तो इन चार स्टेज के बाद में आपका फाइनल सिलेक्शन इसमें हो जाएगा। फर्स्ट स्टेज सीबीटी का आप यहाँ पर देख लीजिए, आपके 90 मिनट्स आपको टाइम मिलेगा और 120 मिनट आपको जो मिलने वाले पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट को आपको मिलने वाले हैं, ठीक है। और 90 मिनट आपको नॉर्मल कैंडिडेट को मिलेंगे और 100 क्वेश्चन आपके यहाँ पर आने वाले हैं, 100 क्वेश्चन को आपको 90 मिनट के अंदर करना पड़ेगा, ठीक है। अब इसका सिलेबस जो है फर्स्ट आपका सीबीटी होगा इसके लिए, तो आप देखिए मैथमेटिक्स में आपके इन इन टॉपिक से नंबर आने वाले हैं, नंबर सिस्टम, बोडमास, इनको आप अच्छे से वीडियो को पॉज करके आप अपना सिलेबस भी इसी वीडियो के अंदर आप अच्छे से देख पाओगे। हर एक टॉपिक को मैंने आपको यहाँ पर बताया हुआ है। मैथमेटिक्स में आपका ये रहने वाला है जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग में आपके ये टॉपिक रहेंगे, analogy, alphabetical and number series, ठीक है। आप इन सभी टॉपिक को आप अच्छे से देख सकते हो।
थर्ड में आप देखिए जनरल अवेयरनेस आपको देखने को मिलेगा, जिसमें नॉलेज ऑफ करंट अफेयर्स, इन सभी के आपके क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। Indian geography, culture and history India including freedom struggle, Indian polity for consultation, Indian economy, सभी के आपको मिलेंगे। और जनरल साइंस आपको टेंथ क्लास के आपके स्टैंडर्ड के अनुसार आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है। मैथमेटिक्स के आपके यहाँ पर तीस क्वेश्चन आएंगे, तीस नंबर के आपके रहने वाले हैं, ठीक है। और यहाँ पर सभी के आप टोटल यहाँ पर देख लीजिए कितने क्वेश्चन आएंगे और कितने मार्क्स के आपके आने वाले हैं, आपके स्क्रीन पर दिख रहा है। सौ क्वेश्चन का आपको यहाँ पर सौ क्वेश्चन आएंगे और सौ ही नंबर का आपका पेपर होने वाला है और नाइन्टी मिनट का आपको यहाँ पर टाइम देखने को मिल जाएगा। अब इसके अलावा हम आगे बात करें तो आपका सेकंड स्टेज में आपकी सेकंड जो परीक्षा होगी इसमें आपका सिलेबस क्या रहेगा, ठीक है। फर्स्ट स्टेज अगर आप पास कर लेते हो तो आपको सेकंड स्टेज के लिए बुलाया जाएगा, जिसमें आपको 120 मिनट का टाइम मिलेगा और 160 मिनट का टाइम पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट को मिलने को देखने को मिलेगा, ठीक है। और नंबर ऑफ क्वेश्चन आपके 150 रहने वाले हैं। इसमें सबसे पहला जो इसमें आपको सिलेबस देखने को मिलेगा, सिलेबस में आप देख लीजिए जनरल अवेयरनेस आपसे क्वेश्चन आपका आएंगे, सभी टॉपिक आपके सामने आपके स्क्रीन पर दिख रहे हैं, तो आपको कोई और वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। Knowledge of current affairs, Indian geography, culture and history, इस टॉपिक से आपके सभी क्वेश्चन यहाँ पर बनने वाले हैं। इसके अलावा सेकंड बी में आप देखिए फिजिक्स एंड केमिस्ट्री से आपको up to tenth standard CBSE syllabus से आपका जो है इसके अनुसार आपके क्वेश्चन आएंगे। Basic of computer and application तीसरा टॉपिक रहेगा, इसमें आपके आर्किटेक्चर ऑफ कंप्यूटर्स, ठीक है, इन टॉपिक से आपके क्वेश्चन आने वाले हैं, एमएस ऑफिस इनसे। चौथा आपका डी ओ यहाँ पर रहने वाला है, इसमें basic of environment and pollution control आपका यहाँ पर रहने वाला है। Basic of environment in in topic से आपके क्वेश्चन आने वाले हैं। टेक्निकल एबिलिटीज से आपके आएंगे ई पार्ट में आपको, ठीक है। तो यहाँ पर टोटल आपके ये सभी पार्ट है, इन पार्ट से क्वेश्चन बनेंगे और टोटल किस विषय के कितने क्वेश्चन आपके मिलने वाले हैं वो भी आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हो। टोटल 150 क्वेश्चन 150 मार्क्स से देखने को मिलेंगे और टाइम आपको 120 मिनट का इसके अंदर मिलने वाला है और एक पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट को 150 मिनट का टाइम इसमें आपको मिल जाएगा। अब हम बात करें तो यहाँ पर 40% आपको जनरल को यहाँ पर मार्क्स लाने पड़ेंगे, ईडब्ल्यूएस वाले को यहाँ पर 40% लाने पड़ेंगे, ओबीसी को 30%, एससी को 30% और एसटी को 25% पा, पासिंग मार्क्स आपको लाने पड़ेंगे, वरना आप यहाँ पर आपको बाहर कर दिया जाएगा, ठीक है। और इसमें आप एक और बात ध्यान रखिए, आप सेकंड जो आपका ये यहाँ पर पेपर होने वाला है, सेकंड पेपर में आप सेकंड स्टेज सीबीटी में आप अपना कैलकुलेटर साथ में लेकर जा सकते हो। Virtual calculator will be made available on the computer monitor during second stage CBT, ठीक है। अब यहाँ पर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, अगर आपका नंबर आ जाता है तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपको क्या-क्या देखना होगा, क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपको लेकर जाने पड़ेंगे, तो सभी यहाँ पे जो आपके डॉक्यूमेंट है वो डॉक्यूमेंट की लिस्ट भी आपके पास मिल जाएगी। अगर आपकी अच्छी तैयारी है और आपको लगता है कि मेरा नंबर आ जाएगा तो इन इन डॉक्यूमेंट को आपको पहले से ही तैयार करके रखना है, ठीक है। सभी।